Redmi Note 4 के लिए Rising OS का 1.2 का ऑफिशियल अपडेट आया हुआ है। हालांकि पहले जो है कोर GApps मिलता था वनीला, लेकिन अभी यहाँ पे जो है अब वनीला और GApps full GApps वाला जो है वो बिल्ड आते हैं। तो फुल GApps वाला मैं इंस्टॉल किया हूँ। और यहाँ पर जो है आपका ये जो है 1.1 का पिछले में रिव्यू किया था, आई बटन पे मिल जाएगा। ये 1.2 है। अब इसमें जो भी चेंजेस हैं उनके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को फिर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जैसे कि ये Rising OS का जो है 1.2 का ऑफिशियल Android 13 बिल्ड है और QPR3 पे based Android 13 and security patch आपको यहाँ पे जुलाई 2023 का मिल जाएगा। कर्नल इसके अंदर अभी यहाँ पे जेडलॉस वाला मिलता है, पिछले में डार्क मून वाला कर्नल था, लेकिन अभी जो है यहाँ पे जेडलॉस का कर्नल देखने को मिल जाता है। और इसके सेटिंग में काफ़ी जगह कुछ चेंजेस और हुए हैं, जैसे कि एक तो एनिमेशन आप काफ़ी सारी सेटिंग्स में इस तरीके से इमेजेस और एनिमेशन देखने को मिलेंगे। एंड सेकेंड चीज़ आपको यहाँ पे पर्सनलाइजेशन के अंदर उसे मिलेगा, एक तो इमेज आपको बैटरी में मिलेगा और भी काफ़ी जगह हैं जो कि आपको इमेज मिलेगा। पर्सनलाइजेशन के अंदर अगर बात करते हैं तो यहाँ पे लॉकिंग में जैसे कि जाते हो तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो एनिमेशन, ये जो आइकन है पहले इधर लेफ्ट साइड में सभी होते थे आइकन, अब यहाँ पे टॉगल के साइड में ही बिल्कुल आपको सभी जगह आइकन ज़्यादातर देखने को अब मिलेंगे पर्सनलाइजेशन के अंदर में। तो इस तरीके से अब यहाँ पे मिलेगा। और एक और चेंज हुआ है कि कार्ड स्टाइल पहले सेटिंग्स नहीं थी यहाँ पे, तो ये जो कार्ड स्टाइल अभी आप देखोगे तो ये पूरा कार्ड स्टाइल में सेटिंग्स यहाँ पे मिल रहा है, पूरा पूरा कार्ड स्टाइल में है। ये पहले सिंपल था, अब कार्ड स्टाइल मिल जाता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं बाकी चेंजेस और हमें यहाँ पे क्या कुछ मिलता है। नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर कुछ भी न्यू नहीं है, ना ही कुछ रिमूव हुआ है यहाँ से, सब कुछ पहले वाला ही रहने वाला है यहाँ पे। तो ये पूरा सेम है, कनेक्टेड डिवाइसेस भी यहाँ पर सेम है, बस इमेज वही न्यू है, जैसे कि आपको ऑलरेडी बताया। कास्ट वर्किंग है। पर्सनलाइजेशन के अंदर यहाँ पे अगर बात करते हैं तो लॉकिंग के अंदर कुछ चेंजेस हुए हैं। नीचे आओगे तो यहाँ पर जो अभी फ़िलहाल इसके अंदर में आपको यहाँ पे पावर मेन्यू और यूज़र स्विचर जो है ये न्यू मिल जाता है, जो कि आपको लॉक स्क्रीन पर स्विच करने के लिए यूज़र नेम मिलता है, उसको आप ऑन ऑफ कर पाओगे यहाँ से। एंड नीचे आओगे तब यहाँ पे क्या है कि लॉक स्क्रीन क्लॉक स्टाइल के अंदर सारी क्लॉक की सेटिंग्स मिलती है, फॉन्ट स्टाइल या डेट फॉर्मेट ये सब जो है पहले बाहर था पूरा पूरा ओपन में, अब यहाँ पे इस तरीके से मिलता है। यहाँ से आप स्वाइप करके इस तरीके से चेंज कर पाओगे फॉन्ट स्टाइल लॉक स्क्रीन का, क्लॉक का जो फॉन्ट स्टाइल है, लॉक स्क्रीन क्लॉक कलर भी यहीं पे है, और ये बॉटम स्पेस ये सब पहले के ही ऑप्शन है। बट यहाँ पे अगर बात करें कुछ चेंजेस के बारे में तो यहाँ पे क्या है कि ये जो सीक बार है इस तरीके से था, लेकिन जो इसका अंदर वाला जो सीक बार आप देखोगे काफ़ी स्लिम सा देखने को मिल रहा है, पहले ऐसा नहीं तो वो भी मोटा सा ही था, तो थोड़ा सा इनमें भी चेंजेस हुआ है सीक बार के अंदर में भी। बाकी जो ऑप्शन यहाँ पे मिल रहे हैं वो सेम है, बस स्टाइल थोड़ा सा चेंज हो चुका है। और मिसलेनियस के अंदर जाते हैं तो फिर ये पैरेलल स्पेस के नीचे यहाँ पे एक स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन था, रिमूव है। और सिस्टम मैनेजर ये तो आपका सेम ही रहेगा। बाकी फिर नीचे यहाँ पे जो है स्पूफ ऑल ऐप का ऑप्शन था वो रिमूव है, और कोई चेंज यहाँ पे मिसलेनियस पे नहीं हुआ है। और नोटिफिकेशन के अंदर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ, नोटिफिकेशन पूरा पूरा सेम है, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। क्विक सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे बैटरी परसेंटेज जो दिया गया है, यहाँ पे बैटरी स्टाइल जो दिया गया है, ये दोनों ऑप्शन ही न्यू है क्विक सेटिंग्स के लिए। और नीचे फिर आओगे तो यहाँ पे आपको नीचे में देखने को मिलेगा डाटा यूजेस। हालांकि पहले भी डाटा यूजेस मिलता था, बस उसकी सेटिंग नहीं थी, अब सेटिंग भी यहाँ पे ऐड कर दिया गया, ऑन ऑफ कर पाओगे। और यहीं पे QS header image था वो रिमूव हो गया है, बाकी और कोई चेंज यहाँ पे नहीं हुआ है। एंड साउंड के अंदर कोई चेंज नहीं है, साउंड पूरा सेम है, बस इमेज आपको न्यू मिलेगा। बाकी स्टेटस बार के अंदर जाओगे तो यहाँ पे बैटरी स्टाइल के अंदर iOS style 15 और iOS style 16 का बैटरी स्टाइल न्यू है। और नीचे में क्लॉक एंड डेट के अंदर में अब यहाँ पे हाई ड्यूरेशन और यहाँ से शो ड्यूरेशन जो है दोनों ऑप्शन न्यू ऐड किया गया है। और बैकग्राउंड तो सेम है, बट यहाँ पे डेट का, डेट पोजीशन, डेट स्टाइल और डेट फॉर्मेट का ये चार ऑप्शंस न्यू मिल जाते हैं। और फिर यहाँ पे नीचे कहीं पे भी कुछ भी न्यू देखने को नहीं मिलता, ये पूरा पूरा नीचे फिर आपका जो है सेम ही रहेगा, इसके अंदर कोई चेंज नहीं हुआ है। यूज़र इंटरफेस के अंदर कुछ कुछ स्टाइल न्यू ऐड किए गए हैं यहाँ पे, जैसे कि आइकन पैक के अंदर कुछ स्टाइल न्यू ऐड हुए हैं। नेविगेशन बार स्टाइल सेम है, मोनेट सेम रहेगा, इनमें कोई चेंज नहीं है। सिग्नल आइकन के भी ये अंदर भी एक दो यहाँ पे न्यू ऐड किए गए हैं आइकन स्टाइल, और शेप जो है आइकन शेप जो है सिमिलर ही है। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम स्टाइल सेम रहेगा और जो वाईफाई आइकन स्टाइल है इसके अंदर भी एक जो है यहाँ पे न्यू ऐड किया गया है। तो ये कुछ चेंजेस थे। बाकी सेटिंग्स इंटरफेस वाला तो पूरा का पूरा सेम ही रहेगा, जो कि पहले डिटेल्स में बता रखा हूँ, तो ये पूरा सेम है। एंड डिस्प्ले के अंदर जाते हो तो यहाँ पे भी इमेज आपको मिलते हैं, जैसे कि आपको स्टार्टिंग में बता दिया इमेज के बारे में तो, बट यहाँ पे आपको सेटिंग्स के मामले में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कहीं पे भी कोई चेंज नहीं है, पूरा का पूरा जो सेटिंग्स है आपको सेम पहले वाली मिलती है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं है। वॉलपेपर स्टाइल के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे जो है आपको एक तो इमेज आपको इसके अंदर न्यू देखने को मिलेगी जो अभी सेट है इसके साथ में ही। एंड यहाँ पे अभी फिलहाल लेटेस्ट प्रीव्यू नहीं मिलता पूरी फुल स्क्रीन वाला जैसे कि आता है तो वो नहीं है अभी फिलहाल। एंड अगर कलर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे ज़रूर black and white colour new जो है वो मिल जाएगा। एंड बाकी जो यहाँ पे थीम्ड आइकन ये सब है ये पूरा सेम है, इनमें किसी में कोई चेंज नहीं हुआ है। ऐप्स के अंदर पहले यहाँ पे असिस्टेंट हमें नहीं मिला करता था, जो कि अब यहाँ पे भी शो करता है, जैसे कि फुल GF सब है तो यहीं पे शो करता है, ओके गूगल काम करो उसे। एंड लॉन्चर के अंदर भी इसके जो है काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेंगे। आइकन तो आपका पूरा सेम देखने को मिलेगा, बट इसके आप होम स्क्रीन में जाओगे तो यहाँ पर जो है allow short parallax single page center जो वॉलपेपर के लिए दोनों ऑप्शन ही न्यू मिल जाते हैं। यहीं पे जेस्चर सेक जेस्चर वाले ऑप्शन थे तो उसका अलग ही सेटिंग सब दे दिया गया, जो कि बाहर मैं आपको दिखाऊंगा। बाकी यहाँ पे नीचे और भी चेंजेस है, करंट सिटी का जो वेदर के लिए दिया गया ये आपको न्यू मिल जाएगा। और यहाँ से गूगल सर्च वाले पे मोनोक्रोम सर्च बार थीम जो है न्यू देखने को मिल जाएगा। एंड ये है जेस्चर बार की सेटिंग्स अलग से दे दिया है, जेस्चर के सेटिंग्स जो अलग से दे दी गए, जो सेक जेस्चर वाला था पहले दो मिला करता था, इसमें भी एक तो आपका टॉर्च के लिए था, एक म्यूजिक के लिए था, अब यहाँ पे थर्ड भी ऐड कर दिया गया वॉल्यूम पैनल शो करने के लिए सेक करने पे, तो ये भी यहाँ पे न्यू ऐड हुआ। बाकी इंटेंसिटी है आपको पहले से ही देखने को मिलती थी, तो अभी जेस्चर का ये है कि अलग से सेटिंग दे दिया गया। बाकी ऐप ड्रॉअर पूरा सेम है और रिसेंट भी जो है पूरा पूरा सेम ही रहेगा, यहाँ कोई चेंज नहीं है। और जो मिसलेनियस है ये भी पूरा हमें सेम ही मिल जाता है, इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं हुआ है।
एंड बैटरी के आइकन के अंदर यहाँ पे बैटरी के अंदर सेटिंग में यानी कि बात करें तो बैटरी हेल्थ वो पहले लास्ट में था बिल्कुल यहाँ ऊपर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे 24 आवर का बैटरी यूजेस था जो कि रिमूव है। एंड बैटरी ग्राफ जो है अभी पिक्सल वाला मिलता है। बाकी यहाँ पे एडिप्टिव चार्जिंग मोड जो है न्यू देखने को मिलेगा और ऐसा कोई चेंज फिलहाल यहाँ पे है नहीं। बाकी चार्जिंग एनिमेशन ही आपका चेंज हुआ है कि चार्ज करते टाइम स्टेटस बार पे अब एनिमेशन आपको लेटेस्ट देखने को मिलेगा, न्यू वाला जो QPR3 में सभी में अब मिल रहा है। और फिर यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन की अगर बात करें तो इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं हुआ, वही कार स्टाइल सेटिंग्स और थोड़ा इधर उधर सेटिंग्स हुआ है। बट न्यू की अगर बात करें तो कुछ भी न्यू नहीं है, डायरेक्ट साउंड ये सब आपका काम कर रहा है। एक्सेसिबिलिटी आपकी सेम रहेगी। बाकी सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे जो है आपका ऐप लॉक मिलता है जो कि सिस्टम एप्लीकेशन को सपोर्ट करता है, पहले भी करता था, तो यहाँ पे आपका वो सेम ही रहेगा और यहाँ से एप्लीकेशन को आप हाइड भी कर पाओगे। तो ये पूरा आपका सेम है। एंड रोम यहाँ पे जो है ये बाय डिफॉल्ट साथ तक डिक्रिप्टेड आती है, बट यहाँ पे नॉन डायनेमिक पार्टीशन रोम है। बाकी यहाँ पे इनहैंड पिन प्राइवेसी का ऑप्शन जो है ये ज़रूर यहाँ पे न्यू मिल जाता है, जिससे आपका एनिमेशन यहाँ पे डिसेबल रहता है। पिन जब भी आप एंटर करोगे तो एनिमेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो ये एनिमेशन को डिसेबल कर देता है, नंबर भी ऊपर हाइड रहता है। बाकी और कुछ यहाँ पे न्यू नहीं है। फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक दोनों ही अच्छे से काम कर रहे हैं, तो इनको लेके हालांकि कोई दिक्कत ऐसा नहीं है। फिंगरप्रिंट का एनिमेशन उसे ऑफ ही रखना ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी यहाँ पे कुछ भी और आपको न्यू एक्स्ट्रा नहीं देखने को मिलता, जो बताया वही चेंजेस हुए हैं। सिस्टम के अंदर यहाँ पे बटन में जाके नेविगेशन बार एक बार इनेबल करता हूँ और इसका जो है जेस्चर में चल के आपको दिखा दूँ। यहाँ पे जेस्चर में भी जैसे कि बैक जेस्चर जो है एरो जो है न्यू ऐड हुआ है, तो जेस्चर में हम यहाँ पे चलते हैं। सेटिंग में कोई चेंज नहीं है, बट इसके जेस्चर में जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो बैक जेस्चर एरो है आप देखोगे तो ये हमें जो है यहाँ पे न्यू मिल जाता है, जो कि सभी में आप देखे होगे तो QPR3 जो है नियरेस्ट QPR3 में ऐड हो रहा है ये चीज़। बट अभी इसका भी प्रेडिक्टिव बैक एनिमेशन आता है जो कि कुछ जगह ही सिर्फ काम करता है, तो यहाँ पे भी वही हाल है, सभी जगह काम नहीं करता, सिर्फ कुछ जगह पे ही। तो यहाँ पे उस तरीके से रहेगा। बाकी इसको हम डिसेबल करते हैं और बटन की सेटिंग में वैसे आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। पावर मेन्यू के यहाँ पे है, यहीं से एडवांस रिस्टार्ट आपका इनेबल होगा, बट यहाँ पे कुछ न्यू नहीं है। So volume panel on left ये सब जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो पहले थे वही सब है। जेस्चर के अंदर यहाँ पे क्विक टैप जरूर यहाँ पे न्यू है, जो कि बैक टैप वाला जेस्चर है, तो ये आपको मिल जाता है। प्रॉपर काम नहीं करता, कभी काम करेगा ढंग से टैप करो कभी नहीं, इस तरीके से दिक्कत है। बाकी इसका राइजिंग OS updater जो है ये आपको यहाँ पे मिलेगा पहले की तरह, बट यहाँ पे और कुछ ऐसा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ के बारे में ज़रूर कहूँगा कि QS panel पहले ज़्यादा बेटर था, अभी थोड़ा सा लैग बढ़ा है पहले के मुकाबले। अगर आप देखोगे तो ये चीज़ हुआ है। अगर टाइल्स की बात करें तो इसके अंदर साउंड सर्च का, रिफ्रेश रेट का, यहाँ पे वेदर का, वॉल्यूम पैनल का, ये 3-4 जो टाइल्स हैं इसके अंदर न्यू देखने को मिल जाते हैं। बाकी के टाइल्स आपको वही पहले वाले ही यहाँ पे मिलेंगे, फॉन्ट साइज के वजह से न्यू मिल जाएगा। तो ये कुछ टाइल्स न्यू है। बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग अब बिल्कुल सिंपल हो गया। पहले इसके अंदर स्किप टाइमर भी था, HEVC भी था, हाई क्वालिटी भी था, लिमिट जो था 15 GB तक का, वो सब थे। अब बिल्कुल नॉर्मल सा स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग सब मिल रही है।
और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में भी जो लैग है वो पहले काफ़ी नॉर्मल था, काफ़ी सिंपल सा था, बट अभी अगर आप देखोगे तो पहले से काफ़ी ज़्यादा लैग कर रहा था। ज़रूर एनिमेशन यहाँ पे जो है लैग अब पहले से ज़्यादा कर रहा है। पहले जो 1.1 वर्जन था इसका उसमें ज़्यादा अच्छा था, इसमें थोड़ा सा बड़ा है लैग अगर हम देखें तो। वॉल्यूम पैनल सेम है, इसमें हालांकि कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। अगर बात करें ऐप ओपनिंग के बारे में तो यहाँ पे भी थोड़ा सा फ़र्क अब पड़ा इसके एनिमेशन के मामले में। जैसे कि आपको बताया कि यहाँ पे भी ऐप ओपन होते टाइम जो लैग है पहले ज़्यादा बेटर था, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा ज़्यादा यानी कि लैग करता है। पहले भी करता था बट पहले काफ़ी स्मूथ सा रहता था, कोई उतना फील नहीं होता था। बाकी रिसेंट के अंदर स्प्लिट टॉप पहले था नाम, अब स्प्लिट स्क्रीन हो चुका है। फ्री फ्रॉम विंडो का आइकन थोड़ा चेंज हुआ है, तो ये सब भी चेंजेस हुए हैं। और कैमरा पहले कोई भी नहीं आता था इसके अंदर इनबिल्ड, अब कैमरा गो आपको देखने को मिलेगा। बाकी GK manually install करना होगा, FM काम कर रहा है। गैलरी कोई भी प्री इंस्टॉल अभी भी नहीं आती इसके अंदर। गूगल फोटो इंस्टॉल कर लेना, अनलिमिटेड स्टोरेज मिलता है उस पर आपको मिल जाएगा। एंड प्ले स्टोर सर्टिफाइड ही आता है, तो इसको लेके हालांकि कोई दिक्कत नहीं, प्ले स्टोर बिल्कुल सर्टिफाइड है। सेफ्टी नेट आपको यहाँ पे पास मिल जाता है, तो इसको लेके दिक्कत नहीं रहेगा। एंड कॉलिंग के अंदर आपका जो है यहाँ पे कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा। प्रॉक्सिमिटी सेंसर हमारा जो है इसके अंदर बिल्कुल काम कर रहा है, लेकिन जो इसका कॉल रिकॉर्डिंग है फेल्ड हो जाता है, ये काम नहीं कर रहा है। और ब्लूटूथ डिवाइस, मीडिया कॉलिंग दोनों पे काम कर रहा है। और पिछले में जैसे कि आपको बताया था कोर GX था तो उसके अंदर जो हमें ASP dialer वाला मिलता था, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग ये सब मिलता था, बट अभी यहाँ पे फुल GX वाले में गूगल डायलर में देखने को मिल रहा है। एंड बैटरी बैकअप देखोगे तो 2 our 50% brightness पे वीडियो प्ले करने के बाद जो है 89% मिला है, पिछले में जो है हमें 87 मिला था। तो बैटरी ज़रूर थोड़ी इंप्रूव हुई है पहले के मुकाबले। एंड चार्जिंग में यहाँ पे 23% लास्ट का चार्ज करने में करीब 1 आवर 38 मिनट का टाइम इसके अंदर लगा है। और अब बात करें यहाँ पे एंटूटू स्कोर के बारे में तो 1,64,321 मिला है, तो पिछले में जो है 1,67,000 था, यानी एंटूटू स्कोर सिमिलर ही समझ लो, इसमें कुछ खास फर्क नहीं है। और बूट एनिमेशन भी चेंज हो चुका है, क्योंकि पहले स्टार्टिंग में RisingOS सिर्फ नेम टाइटल्स लिखा हुआ आता था, तो इस तरीके से लोगो भी आपको मिलता है और ये थोड़ा सा एनिमेशन आपको इस तरीके से मिल जाता था। इसमें भी थोड़ा बहुत जो है थोड़ा सा यानी कि चेंज हुआ है। वैसे रोम का इंस्टॉलेशन का जो पहले बनाया था वही आपका जो है देख के आप इंस्टॉल कर पाओगे, तो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। नॉन डायनेमिक पार्टीशन ये रोम है। बाकी यहाँ पे जो आपका बूट एनिमेशन भी आप देख ही लिए कुछ इस तरीके का रहने वाला है। एंड गेम स्पेस भी जो है सेम ही है पहले जैसा है, तो इसके अंदर भी कोई चेंज हुआ नहीं है। बाकी यहाँ पे ग्राफिक अगर देखते हो तो ग्राफिक आपको स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे मीडियम, वही आपको सिंपल सा मिल जाएगा। स्मूथ एंड हाई के अंदर ही हम जो है स्मूथ एंड हाई पे ही खेलेंगे। और अगर परफॉर्मेंस के मैं यहाँ पे बात करूँ तो परफॉर्मेंस अभी मैं कहूँगा कि ठीक ठाक सी मिल रही है। एनिमेशन ज़रूर यहाँ पे थोड़ा सा लैग बढ़ गया पहले के मुकाबले, पहले काफ़ी कम था, काफ़ी स्मूथ सा फील आता था, लेकिन अभी जो है लैग अब फील होने वाला है इसके अंदर, अभी इस बिल्ड के अंदर अगर बात करें तो। बट गेमिंग के मामले में ऐसा कुछ खास फर्क मुझे देखने को मिला नहीं है। गेमिंग परफॉर्मेंस सिमिलर सा ठीक ठाक जैसे पहले था उस तरीके से अभी भी इसके अंदर मिल रहा। हाँ, पहले में एक प्रॉब्लम और देखने को मिलता था कि स्वाइप टू स्क्रीनशॉट इनेबल रहता था, तो हमारा मल्टीपल टच का इशू आ रहा था, जो कि बताया भी था। तो उस टाइम मेरे को पता नहीं था कि वो स्क्रीनशॉट ऑफ करने से जो होगा, तो इनके अंदर शायद मुझे मैसेज किए थे कि ये चीज़ जो है ऑफ करने से आपका फिक्स हो जाएगा, और कुछ यूज़र भी बताए थे इस चीज़ के बारे में। तो ये जो है फिलहाल अभी ये पूरा प्रॉपर यानी कि फिक्स ही कर दिया गया। तो आप स्वाइप टू स्क्रीनशॉट ऑन रखो या ऑफ रखो, आपका मल्टीपल टच वाला इशू जो है फिलहाल गेम के अंदर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा था, ऐसा कोई प्रॉब्लम फिलहाल अभी यहाँ पे नहीं रहने वाला है। बाकी यही सारी चीज़ें थी जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है, और यही था अपडेट, यही सारे जो है न्यू फीचर्स हमें मिलते हैं इस बिल्ड में फ़िलहाल। और आगे अगर कुछ आता है तो आगे ज़रूर बताऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल जो था मैं आपको यहाँ पे बता दिया। बाकी क्या ओपिनियन है आपका कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और सपोर्ट बनाए रखेगा। आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहा हूँ, Note 4 के लिए अभी भी वीडियो मैं बना रहा हूँ, क्योंकि मेरा फ़ोन आपको पता ही होगा कितनी बार जो है ख़राब हो चुका है, अब रिपेयर करवा करवा के मैं आपको वीडियो दे रहा हूँ। तो बस यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.